Hello friends, Wings Phantom 380 Amazon से मंगा लिया है, आ गया है। इसको मैंने दो दिन से ग्रिल कर रहा हूँ, आपको रियल रिव्यू दूंगा कि कैसा है प्रोडक्ट। ये देखिए, ये कुछ बॉक्स है Wings Phantom-380 का। यहाँ स्पेसिफिकेशंस है, थर्टीन एम एम के drivers, fifty hours play time, forty M S low latency, N C up to thirty D B. Side में Bluetooth five point three, speed sync, bullet charge and I P X five. इसमें दो कलर्स आते हैं, वाइट एंड ब्लैक। मैंने ब्लैक वन मंगाया है। यहाँ भी full touch control, open and sync technology, voice assistant and quad mics. चलिए खोलते हैं, काफ़ी हार्ड है एक्चुअली। इसको मैंने अमेज़ोन से मंगाया है। इसको मैं आपको रियल रिव्यू दूंगा। Don't go with paid review, हमेशा यूज़र रिव्यू पे ही डिपेंड रहिए आप। जिनके पास पेड यूनिट, यूनिट भेजते हैं जो ब्रांड्स, वो लोग तो उसकी वाहवाही करेंगे, अच्छी अच्छी बात बताएंगे। हमेशा कोई भी प्रोडक्ट खरीदो, यूज़र रिव्यू पे डिपेंड रहिए, जिस तरह के हम करते हैं, जो पैसा खर्च करके प्रोडक्ट मंगाते हैं और रिव्यू करते हैं। बाकी जो पेड रिव्यू है बड़े बड़े यूट्यूबर से, वो तो अच्छी अच्छी बातें बताएंगे, क्योंकि इसके भी मैंने रिव्यू खुद मैंने भी देखे थे, जो बड़े बड़े यूट्यूबर से, जिन्होंने इसके लिए काफ़ी बड़ी बड़ी बातें की थी। बट मेरे हिसाब से तेरह सौ रुपये इसका एक्चुअल प्राइस तो अठारह सौ है, मैंने लॉन्च प्राइस तेरह सौ में लिया है, बट तेरह सौ में भी ये जस्टिफाई नहीं करता है, क्योंकि मैंने इसके पहले फाइव हंड्रेड के आसपास वाले टी डब्ल्यू एस जो मंगाए है उसमें भी बेस्ट म्यूज़िक क्वालिटी थी। इसमें इतनी अच्छी नहीं है, थर्ड क्लास है, means only bass, bass heavy है, बहुत बेस है, काफ़ी लाउड है, बट बेस हेवी होने की वजह से बेस ओवर पावर, पावर कर जाता है और आपको ट्रेबल वोकल वो दब जाते हैं, तो जो म्यूज़िक एक्सपीरियंस रहता है वो एकदम ख़त्म हो जाता है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कभी भी पेड रिव्यू पे मत जाइए, हमेशा यूज़र रिव्यू पे डिपेंड कीजिए। तो अभी आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ऐसा कुछ बॉक्स है, सिंपल इसको ओपन करेंगे, ओपन एंड पेयर टेक्नोलॉजी है, इसको ओपन करेंगे तो तुरंत आपके लास्ट पेयर ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाएंगे और जैसे ही बंद करेंगे डिसकनेक्ट हो जाएंगे। पहले बॉक्स में क्या है देखिए, टाइप सी केबल है और कुछ ईयर टिप्स है इसमें और काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स है। मैं इसके हमेशा अगेंस्ट रहता हूँ डॉक्यूमेंटेशन के। आज के ज़माने में हमें इतने सारे डॉक्यूमेंट्स की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यूज़र मैनुअल होना चाहिए, क्योंकि ये हम एनवायरनमेंट को नुकसान कर रहे हैं। पेपरलेस होना चाहिए। मैं सारी ब्रांड से रिक्वेस्ट करूँगा कि जितना हो सके उतना पेपरलेस बनाइए, ताकि हम एनवायरनमेंट को सेव कर सकते हैं। लेकिन कोई मानता नहीं है, सबको अपनी पब्लिसिटी करनी है, क्या करें। अभी देखिए बर्ड्स कुछ ऐसे है, आपको दिखा रहा हूँ। इसको देखिए, स्टेम शेप के है, उसका स्टेम भी बहुत बड़ा नहीं है और फिटिंग ओके है, इतनी अच्छी नहीं है। मीन्स के जो एयरपॉड प्रो और एप्पल के कॉपी रहती है उनकी तरह ही स्टेम डिज़ाइन और सेम है। देख सकते हैं, यहाँ टच है, यहाँ विंग्स की ब्रांडिंग है। इसमें ये हिंज देखिए, हिंज है ना, यहाँ होल्ड नहीं करती है, जैसे ही स्लाइड करोगे आपने, इसलिए आपको इसको पकड़ के रखना पड़ेगा। और बर्ड में भी लेफ्ट एंड राइट दिया है, और बर्ड में दो दो माइक्स है, दो इधर दो उधर, मीन्स के क्वाड माइक सेटअप है। कॉलिंग क्वालिटी ठीक है, ए एन सी दिया है, बट ए एन सी इतना अप टू मार्क नहीं है। अभी यार इतनी प्राइस में तो इतना एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते, बट ए एन सी नाम का ही दिया है। ट्रांसपेरेंसी मोड तो ऐसा लगता है कि रोबोटिक आवाज़ आ रही है, जो आपको बाहर के एनवायरनमेंट की आवाज़ सुन के माइक्रोफोन थ्रू आपको सुनाती है, ऐसा है ट्रांसपेरेंसी मोड। अभी देखिए मैंने, और उसमें एक अच्छी चीज़ क्या है मालूम, उसमें विंग सिंक ऐप का सपोर्ट है। आप अपने touch gesture wing sync X app से भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, ये हो गया। देखिए यहाँ ऑलरेडी फैंटम 380 कनेक्टेड है। यहाँ से आप एम्बियंट साउंड वगैरह कर सकते हैं। देखिए अभी ओपन करूँगा, जैसे ही कनेक्ट होगा एक आवाज़ आती है। यहाँ से आप अपने बर्ड्स का लोकेशन भी देख सकते हैं, टच कंट्रोल कस्टमाइज़ कर सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखिए, जैसे ये open and sync technology Phantom three eighty आ गया, उस पर जस्ट पेयर कर लीजिए। ये पेयर हो गया। अभी आ गया इसमें देखिए एम्बियंट साउंड, टच कंट्रोल, सब कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। Phantom 380 ऐसा है। चीज़ क्या रहती है, हम किसी भी टी डब्ल्यू एस को क्यों परचेस करते हैं साउंड के लिए। और इसका प्राइस तो अठारह सौ है, अभी लॉन्चिंग प्राइस तेरह सौ में मिल रहा है। बट क्या है कि तेरह सौ में भी ये जस्टिफाई नहीं कर सकता। मैंने तो इसको रिटर्न कर दिया। और दूसरी एक कहानी ये भी बताता हूँ अमेज़ोन की, कि अमेज़ोन से शॉपिंग करने से आपको इजी रिटर्न या रिप्लेसमेंट नहीं मिलेगा। काफ़ी फाइट करने के बाद ये रिटर्न हुआ है मेरा, वरना फ्लिपकार्ट और मीशो में इजी रिटर्न रिप्लेस हो जाता है। तो एक ये भी एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता था कि अमेज़ोन वाले सिर्फ अपने सेलर की चिंता करते हैं, कस्टमर की नहीं करते हैं। सो होप ये आपको अच्छा लगा हो। इसके बारे में कुछ भी क्वेश्चन हो आप बताइए मुझे। इसका फुल रिव्यू भी लाऊंगा, लेकिन अब फुल रिव्यू तो आना पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैंने रिटर्न कर दिया है। बट मेरे हिसाब से ये not recommended है। भले ही बड़े बड़े यूट्यूबर्स इसकी बड़ी बड़ी खुशामद कर रहे हैं कि ये ले लो, प्राइस में ए एन सी मिल रहा है, ये मिल रहा है, अच्छा साउंड है, साउंड अच्छा है, लाउडनेस है, बट उसके पीछे जो एक्चुअल म्यूज़िक रहता है, सिर्फ बेस ही बेस नहीं होता है किसी भी म्यूज़िक में, उसमें ट्रेबल वोकल्स सब होना चाहिए। लेकिन और क्या बोलते हैं कि बेस के पीछे वो सब दब जाता है। सो, मेरे हिसाब से ये not recommended है। आप इससे अच्छा है, मैंने इसके पहले जो रिव्यू किया है एम नाइन्टी और पियोटॉप सी सिक्स ईयरबड का, वो इससे काफ़ी बेटर साउंड दिया है मुझे। सिर्फ फाइव नाइन नाइन का लिया था और इससे हाफ प्राइस में वो मैंने परचेस किया था, बट इसका और उसका साउंड कंपैरिजन करो तो एकदम थर्ड क्लास है। इसको सिर्फ रेटिंग मिलना चाहिए फोर एंड हाफ और उसको मिलना चाहिए टेन। तो आप कंपेयर कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी। चलो thank you, आगे कुछ होगा तो बताऊंगा।